मराठा भारत भूमी के वो योध्था जिन के लिए उनका धर्म और कर्म उनकी वीद्दा है जिन के लिए पेश्वा के चचरे भाई श्रीमंत सदाशिव अभावव का अभिनन्दन की आ जाता है साहो ते अमला मैंने सुनाए जब पेश्वा अकेले मोहिब पर जाते है तो एक मस्तानी के साथ लोटते है मेरे जीवत में तुम ही हो और तुम ही रहो कि शस्त्र पूजन के समय आपने पेश्वा तलवर सदाशिव को क्यों दी सदाशिव का हर कदम हमेशा मराठा सामराजे के हित में ही रहा है आज हम पूरे हिंदोस्तान के शासक बन गए है मराठों की खलास जाने वाला कोई है ही नहीं इस सरजमीन पर एक है जहाँ बना एहमद शाब दाली अब दाली के आने का बतलब है पूरे हिंदोस्तान पर आख़वाद इस बार एक लाग की फोज लेकर आ रहा है भो पिछनी बार जब हो यहां आया था तो यमुना का पानी साथ दिन तक लाल था हम मोरकत तक तो यह कोही नूर बड़ी मशक्कत से पाये जाता है चीनने इसे नहीं मिलता तलवारे खीच लो इस बार हमें उसे रोकना होगा एक बार इने खरा दिया ना पहर तहली क्या पूरा हिंदुस्तान आपका वो एक नाप की फूल लेकर आ रहा है तो हम कोई आपके घर पर हमला करेगा तो आप शक्त्रों की संक्या गिनोगे या फिर पूरी ताकत के साथ उसका सामना करोगे हम मर्ना ठोका सपाया करतेगे तो पेरा माले बंदू के आप इस बार अबदाली को ऐसा सबक सिखाओ कि वो दोबारा हिंदुस्तान की तरफ देखने की हिम्मद भी न करें मैं भी तुम्हार सब महीं पर चरूंगे सुख में पीछे रहूंगी और दुख में आगया जाओंगी कि अबदाली को भी पता लग जाए कि अभी तक अमारे धर्ती में वीर यौता खतम नहीं हो ए है अब हमारे बीच कोई तर्या नहीं है अब हमारे बीच सरफ पानीपकी यह रण भूमी है तू जोटे से जमीन के टुकड़े के लिए अपनी जान देने जा रहा है मैं इस धर्ती के मिट्टी के एक कड के लिए भी मरने को तैयार हूँ कर दो दो जब हमारे लास Ted